दोस्तों नमस्कार मैं दीटेश आप सबका स्वागत करता हूं मेरी चैनल पर आज का सब्जेक्ट है वो यह है कि लौकी जो अगर बाजार जाते होंगे तो एक सब्जी आपको मिलती होगी बहुत आसानी से लौकी लेकिन उसी के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं औ आपको सारी जानकारी देंगे तो बने रहेगा और पूरा वीडियो देखेगा तो यकिन आप कुछ ना कुछ इसमें से फायदी की बात आपको सामने निकल कर आईगी तो हमारे साथ में जूड़ चुक है संजाजी स्वागत आपका मेरे चैनल पर मुझे यह बताए कि जो कि आपकी ने यह लुकी का फसल उगाया है लुकी की जो खेती की है तो आपको अभी क्यों यह इस सीजन में आपको लुकी करने की क्या जरूत थी जबकी जरूत जब्कि ज़नरली यह जो शीजन है थोड़ी सी थंड अभी शुरू होने वाली है इसमें लोगत्सर मक्का और मेरा टाइमिंग बहुत सही था इस साल का यह जो टाइमिंग होता है इस टाइमिंग पर कोई लोकी उगा नहीं पाता है इसका कारण है कि जमीन पर हो नहीं सकता उस टाइमिंग पर मैं एक जुलाई पर इसका नरसरी तैयार करके इसका टीपी किया था और इसको एक बहुत अच्छा रेट मिला आपको और मात्र आधा एकड़ में मेरा लोकी लगा है और पहला तोड़ाई ही मैं करीब 30-32 कुंठल टोड़ा था यह बहुत अच्छी वारे रहा है लगाया है श्रीप में आधा एकड़ में लोकी लगाया है और इसके लागत कितनी लगी और बाकी लेबर कॉट जो है दवा का अलग से मेरे साथ में जो फार्मर है वो बहुत हाइटेक फार्मर है यह आगे आपको बताएंगे थ्रीजी कटिंग के बारे में यह हम लोग कुछ नए वर्ट सुनेंगे इनके मुह से और जो इक सबसे बड़ी बात है कि इसमें अभी वाल वाला सीजन फंगस लगने वाला इसमें आप इसकी कैसे इसको बचाते हैं देखिए इसका सबसे में नहीं है कि टाइम टू टाइम इसका फंगस आने से पहले ही इसका हो जाता है और हमको पता है कि कब डावनी लगने वाला है कब पावडरी लगने वाला है उससे पहल आपको यह सीजन क्या चुनाव कैसे करते हैं कि इस सीजन में आपको अच्छा आमदनी मिलेगा देखिए अपना जो चतिस गड़ है हम चतिस गड़ से हैं चतिस गड़ धान का कटोरा है और लगभग यहां 99% लोग धान में कॉंसेंट्रेट करते हैं तो वो जो समय होता है उस समय सब्जी पर कोई कॉंसेंट्रेट नी करता है उस समय सब्जी जो लगाएगा उसको इनकम मिलना ही मिलना है आगे हम लोग इसके बीज के बारे में बात करेंगे और कहां से यह उपलब्द होता है उसके बारे में बात करेंगे आप ऑन-लाइन ले सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे जो इसमें दवाई खाद है उसके बारे बात करेंगे तो संजय जी थोड़ा सार जनकरी देजिए इसके बीज खाद और इसको जो पलबता है कहां से आप लाते हैं थ्रीजी कटिंग के बारे में देखिए मैं 36 और दो मेरा सबसे फैब्रेट बीच का कमपनी जो है वो यह विएनर है और बीनर का हरुना लोकी है और मेरा सबसे फैब्रेट है कि चोटा साइज होता और सबसे जादा डिमांड के साथ बिखता है अर बहुत साइणिंग है इसमें अगर अच्छे देखें तो आपको सकल भी दीख सकते हैं अच्छा हम लोग बात कर रहे हैं वियनर सीड्स की जो चतिसगड़ में ही है राइपूर में का ओफिस है और इसके संबने कोई भी जग कर आपको चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वहां से पर्चेस कर सकते हैं मुझे एसके पस्काइब में बताई थी तू किया होता है उसके बारे में ढcken plans कि इसमें पत्ली इंचे निकला है इसमें थीृह मतलब 3 123 धिवब को रखना है उसके बाद यहां से कट लगा देना है उसके बाद और ऑन तेन रहे ही इसो पर निकल रहे हैं यह तो आपको चोटा सा आपको दीख रहा होगा कैमरे में इससे जो निकलेगा इसमें पूरा पूरा फिर से फल निकल जाएगा अब ये मतलब पौधे को ज्यादा लंबा चौड़ा बढ़ा करने सच्छा है इसको 3G कटिंग कर दें ताकि ज्यादा फैल जाए अधिक सधिक प्रोडक्शन भी मिलता है और एक दम एक साइज का लोगी मिलेगा अच्छा उसमें साइज भी में मेंटेन हो जाएगा अभी इसके खाद के बारें बता दीजे जरा सब देखिए इसमें बेसल हम लोग भरते हैं डीएपी पोटास और सिंगल सुपर फास्पेट डालते हैं कैलबोर देते हैं एग्रोमीन मेक्स देते हैं यह सब देके बेसल भरते हैं बाकी खात तो जैसा रिक्वार्मेंट है फसल का वैसा अपन ड्रीप से छोड़ते हैं थोड़ी सी जानकारी अब काम की बात करें तो मैं मैं से यह पुछना चाहूंगा कि इनको कमाई कितनी हो जाती है इसमें और यह क्या उमीद किये हैं और इनकी लागत कितनी है जो हर फार्मर लगभग बताते नहीं है लेकिन मैं से उमीद करूंगा कि यह सही सही आपको जानकारी दे दे मेरे ओडियंस के देखिए लागत मेरे को इस साल थोड़ा ज्यादा लगा है क्योंकि मैं इस साल नया जो बास का बंबू है नया खरीत के लाए हूं और यह मेरा तीन साल चल जाएगा तो फिर भी मैं इसको जोड के मेरे को 50,000 रुपए खर चाया है मल्चिंग अगरा सब मिला के एकड़ में और इसमें मेरे को लगता है लाज तक इसमें 5-6 लाग रुपिया प्रोडक्शन हो जाएगा बेच के अमदनी लगभग उतनी हो जाएगी हो जाएगा एकड़ में तो जो लोग बहाना करते हैं मुझे लगता है उनको भी यह वीडियो देखनी चाहिए और इनसे कुछ सीख ना चाहिए बहुत लोग यह कहते हैं कि नंबर दीजिए मुझे खेती करनी है मुझे इसकी जानकारी चाहिए पॉसीबल नहीं होता नंबर देना क्यूंकि कई बार होता है आप आंधरा से हैं गुजराच से हैं राजिस्थान से यह जो अटमसफेर है यह सर्फ अभी 36 गड यह मैं एक जुलाई को नरसरी तैयार करके इसको लगा संजय जी मुझे यह बताइए कि इसमें कुछ बास जैसे कुछ देख रहा है बास जो कच्चा बास है वो कुछ मुझे वायर देख रहे हैं तार और नीचे में अगर हम लोग देखें तो उसमें कुछ प्लास्टिक जैस जो होता है बारिश गिरने से जो अपन बेसल खाड डालते हैं वह जमीन के बहुत नीचे चला जाता है वह पौधा नहीं ले पाता है और मल्चिंग से ढखा हुआ है तो इसमें पानी कोई प्रभाव नहीं रहेगा और खाद अपने जगा में रहेगा और पोदा अपने जर और कहीं चेहत नीए यह तकनीक को हängt मिल आपको कहां से जानकारी मिली और यह मल्चिंग जो जो बोला जाता है यह कहा उपलब्ध की दिश्किरिप्शन вызweis जांगए ऑन-laiNCy या फिर आपके आसपास के जो दुकानदार है उनसे भी आप ले सकते हैं तो थ्रीजी कटिंग की बात हो गई लगाने की विधी की बात हो गई मल्चिंग की बात कर लिए हमने लगभख सारी बाते हो गई हैं अब मुझे यह बताएं लोकी का जो वजन है वो लगभख कितना एक हैंशम लोकी जो तैयार हो जाने के वाद उसका वजन कितना आता है देखिए यह लोकी का वजन अभी तीन से चार्सो ग्राम का है और जैसे ही 25600 ग्राम का होगा तब इसको काट देंगे या तो एक किलो हाईश्ट होगा तब आप एप लेंगे से और यह कितने दिनों का है ज Alexandria कjach junior STriky फूल झायगा भूंव 50 mmO bounce बहुत भूब बहुत धन्य वाद अब कब 30 साभरी मुझे एक है वीडियो में घक है मैं का भारी हूं आप से थोड़ी सी हब यह चाहिए कि आप जो इसको सेल करते हैं तो आपको यह नगत में बगता है यह उधार आंशा में पूरा नगत में बिखता है इस समय मार्केट में सब्जी का इतना क्राइस है कि लोग आके मुझे मसका लगा के मेरे खेट से लेके जाते हैं इस समय सबसे बड़ी बात इन जो मेरे फार्मर मेरे साथ में हैं इंदर की क्वालिटी यह है यह टाइमिंग मैच करते हैं जो आप सीजन फार्मिंग होती है ना अभी धन का समय है तो कुछ और लगा हुई दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा चैनल पर नए होगा तो सब्सक्राइब करिएगा पसंद आया है तो प्लीज कमेंट करके बताइए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिजय हिंद मुंदे मात्र जद नगून में पालले तक लिज आया होगाओ वीडियो भÌ रभी याया होगाओ झाले जर कर दो भी मात्राइब करेवाओ आगा पसंद दितित, समया होगा पसंद दो स discrete दोस्तों मात्राभा उनल शेम्वामा ठोस्तों मिलत भी मिलता हैं तो स को सिकfather दोस्तों दोस्ती म mistake